कभी आपने सोचा है कि परमेश्वर स्वर्ग से धरती पर क्यों आया? स्वर्ग छोड़कर धरती पर आया। आमीन। और यीशु मसीह अपने इकलौते पुत्र का उसने बलिदान किया, सिर्फ और सिर्फ हमें पाने के लिए। आमीन। कभी आईने में खड़े होकर आपने देखा है कि महसूस किया कि मैं, मुझे यीशु मसीह लेने के लिए आ रहा है? आमीन। कभी आईने में देखकर आपने यह सोचा है कि यीशु मसीह स्वर्ग छोड़कर मुझे लेने आ रहा है? आमीन। क्या इतनी कीमत आपने अपने आप को दी कभी जितनी वो आपको कीमत दे रहा है? उसने अपने इकलौते पुत्र का आपके लिए बलिदान कर दिया। क्या इतनी कीमत आपने कभी अपने आप को दी है? कभी आपने सोचा है कि यार मैं कौन हूं, मुझ में ऐसा क्या है? आमीन। इसलिए Bible कहती है कि हमें अपनी दृष्टि से खुद को नहीं देखना है, हमें परमेश्वर की दृष्टि से खुद को देखना है। आमीन। हमें पिता किस रूप में देखना चाहता है, हमारे अंदर यीशु मसीह क्या देखता है, क्यों हमसे इतना प्रेम करता है। आमीन। कि कोई किसी के लिए मर सकता है? आप किसी के लिए मर सकते हैं क्या? दो दिन किसी को खाना खिलाएंगे, तीसरे दिन भी अगर वो खाना मांगने आएगा तो आप एक दाल कम कर देंगे, एक सब्जी कम कर देंगे, बहुत हो गया यार, दो दिन खिला दिए, मेहमान नवाजी हो गई। फिर चौथे दिन भी आ गया तो आप चार रोटी की जगह दो रोटी कर देंगे। आप समझे? उसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। आप जानिए कि आप कौन हैं। Praise the Lord. इसलिए उसने हमें शुद्ध किया है ताकि हम पूरी ईमानदारी के साथ उसको पहचानने से पहले खुद को जाने। इधर आ जाइए। Praise the Lord. Hello. हम उस परमेश्वर को जानने की कोशिश करते रहते हैं।
वो सर्वशक्तिमान है, वो महान है, वो जीवित है। हम उसी को जानने की कोशिश करते रहते हैं, लोग उसी को जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप यीशु मसीह में कौन हैं ये जानिए। आप कौन हैं, आप यीशु मसीह में कहां हैं? Praise the Lord. शैतान ने हमें घुमा दिया है इस संसार में। 10, 15, 20, 25, 50 लाख, लाख दो लाख में हमें खरीद लिया उसने। आप सोचते हैं, आप समझते कि नहीं समझते? आप बिके हुए हैं। हर एक की अपनी कीमत है। किसी की 15,000, किसी की 20,000, किसी की 50,000, किसी की लाख, किसी के 10 लाख, किसी के 50 लाख, किसी का 1 करोड़। हर एक की कीमत है। शैतान ने सबकी कीमत लगा रखी है और आप उस कीमत में बंधे हुए हैं। उस कीमत में खुश है कि मैं 50,000 कमाने वाला हूं, लेकिन आप नहीं जानते कि यीशु मसीह ने आपको पाने के लिए कीमत चुकाई है। आपको चुकाने के लिए उसने खुद की कीमत चुकाई है, खुद का बलिदान दिया उसने, ताकि आप शुद्ध हो जाएं। किससे? पाप से। जिस पाप के लिए यीशु मसीह मरा, हम उस पाप को करने के लिए हिचकिचाते ही नहीं है। झूठ बोलने में कोई बात नहीं, हिचकिचाते नहीं है। व्यभिचार करने में हिचकिचाते नहीं है। किसी का माल हड़पने में हिचकिचाते नहीं है। इन सब के लिए यीशु मसीह मरा है। वो सोचिए कितना, कितनी घिनौनी, कितनी बेकार चीज है ये पाप जिसने आपको खरीद लिया है। Praise the Lord. वो पाप से अनजान था जिसको परमेश्वर ने हमारे लिए पाप ठहराया। यीशु मसीह पाप को नहीं जानता था।
और आप पाप से दूर नहीं जा पा रहे हैं। चर्च तो आ रहे हैं आप, कईयों ने बपतिस्मा भी ले लिया है, लेकिन फिर भी संसार में जी रहे हैं। और आप कहते हैं कि हमारी मजबूरी है, संसार में रहना तो हमारी मजबूरी है, संसार में नहीं रहेंगे तो खाएंगे क्या, पहनेंगे क्या, पिएंगे क्या, संसार में तो रहना पड़ेगा। लेकिन आप ये भूल जाते हैं कि यीशु मसीह भी संसार में ही रहा था, लेकिन उसने कोई पाप नहीं किया। इब्रानियों चार का सोलह, वो हमारा एक ऐसा महायाजक था जिसने हमारी तरह कष्ट उठाए, दुख उठाए, परीक्षा में पड़ा, लेकिन पाप नहीं किया। आमीन। वो क्या बताने आया था संसार को? यीशु मसीह स्वर्ग से धरती पर मनुष्य का पुत्र बनकर क्या बताने के लिए आया था? कि जैसा जीवन मैं जी रहा हूं वैसा जीवन तुमको जीना है। एक मनुष्य का रूप उसने क्यों लिया? आमीन। आप भी मनुष्य हैं कि नहीं है? हेलो, मनुष्य का जीवन क्यों जिया? मनुष्य का पुत्र क्यों कहलाया वो? ताकि आप जान सकें कि जो जीवन उसने जिया है वो जीवन हमें भी जीना है, वैसा ही जीवन जीना है। Praise the Lord. इसलिए वचन कहता है कि हमारा ऐसा महायाजक था जिसने कष्ट सहे, विपत्तियां सही। यीशु के मुंह पर लोगों ने थूका, आपके मुंह पर थूका? हालेलुया। पानी पीना है आपको? बोतल रखी है ना, पानी पीजिए, सोने की कोशिश मत करिए। हालेलुया। लोगों ने थूका उसके मुंह पर, आपके मुंह पर किसी ने थूका? कुछ ना कर कर भी क्या आपको किसी ने झिड़का, मारा? उसको मारा। उसने क्या पाप किया था? कुछ भी नहीं। उसने सिर्फ सच बताया था। आज भी आप सच बोल के देख लीजिए, आपको अंदर कर देंगे। आप बोलिए सच आज।
यस, घर में बोलिए सच। आप बीवी ने अगर खाना सही नहीं बनाया, बोल के देखिए खाना अच्छा नहीं है। बोल के देखिए कि भाई नमक बहुत ज्यादा हो गया है। वो भी आप ऐसे बोलेंगे खाते खाते, नमक थोड़ा सा ज्यादा है। नजरें नहीं मिलाएंगे बीवी से, क्योंकि आप जानते हैं जहां सच बोला और सच पकड़ा गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। सच बहुत कड़वा है, है ना? हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो आज मैं आपको आपसे मिलवाऊंगा। हालेलुया। आज आप कितने लोग चाहते हैं कि आप खुद को जानें? आमीन। मेरे भाई, बहुत जरूरी है। जब तक हम खुद को नहीं जानेंगे तब तक हम उसको नहीं जान पाएंगे, उसको नहीं समझ पाएंगे। Hallelujah, praise the Lord. मत्ती पंद्रह का बत्तीस से छत्तीस के बीच में एक वचन है आपके लिए, हम पढ़ते हैं। इसमें चार हजार लोग बैठे हुए हैं यीशु मसीह के सामने तीन दिन से, और यीशु मसीह उनको वचन सुना रहा है, चंगा कर रहा है उनके लोगों को, कोड़े कोड़ियों का कोढ़ शुद्ध कर रहा है, वो अंधों को आंखें दे रहा है, मुर्दों को जिला रहा है। और चार दिन से, तीन दिन से वो जो चार हजार लोग हैं बैठे हुए, और उसके मन में तरस आया। उसने अपने चेलों से कहा कि इनको तुम खाने को दो। Praise the Lord. मत्ती पंद्रह बत्तीस से, हालेलुया, जल्दी पढ़िए।
यीशु ने अपने चेलों को बुलाया और कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है।
हाँ, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है। हालेलुया। किसको तरस आता है? किसी को भूखा देखकर आपको तरस आता है? किसी को नंगा देखकर आपको तरस आता है? Praise the Lord. क्यों नहीं आता है? आजकल तो अजीब बात है, कहीं लड़ाई हो रही होगी तो लोग बचाएंगे नहीं, इमीडिएट कैमरा निकालेंगे, शूटिंग शूटिंग शुरू कर देंगे। उसके खून निकल रहा है, खून पर क्लोज जाएगा। उसने लाठी मारी, उसका सर फट गया, सर के पास ऊपर जगह देखेंगे, बचाएंगे नहीं। अजीब हो गया है अंतिम समय। एक हमदर्दी, मेल मिलाप की आत्मा नहीं है। Praise the Lord. एक तरस चला गया है।
आप नहीं समझ रहे हैं, इंसान में इतना स्वार्थ आ गया है, इतना स्वार्थी हो गया है इंसान कि उसके अंदर मेल मिलाप की आत्मा ही नहीं रह गई, तरस की भावना नहीं रह गई। तो यहां पर यीशु ने अपने चेलों को बुलाकर कहा कि मुझे इस भीड़ पर तरस आता है क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ खाने को नहीं, और मैं उन्हें भूखा विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा ना हो कि मार्ग में थक कर रह जाएं। Praise the Lord. यह है यीशु मसीह। Praise the Lord. आप उसके पास आएंगे ना, वो आपको यूं ही नहीं भेजना चाहता है, वो आपको यूं ही नहीं भेजना चाहता है। Praise the Lord. विश्वास करिए, अगर आप भूखे हैं तो आपको खाना मिलेगा, लेकिन वाकई आप भूखे हैं। आजकल क्या होता है कि इंसान भूख भी बर्दाश्त नहीं करता है, भूख भी नहीं कि अच्छा खाना खाने के लिए इंसान को भूखा रहना पड़ेगा। हेलो, अगर आपको अच्छा खाना खाना है तो उसके लिए भूख बर्दाश्त करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी? लेकिन आजकल नहीं करता। कहीं भी कुछ मिले, चाउमीन मिले, कुछ मिले, कचरा मिले, जल्दी से खा लें, उसको पेट में रख लें। Praise the Lord. यीशु मसीह के लिए आप भूखे क्यों नहीं हैं? क्योंकि आप भूख बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। मुझे उस वचन पे चलना है, मुझे यीशु चाहिए, मुझे अपनी भूख मिटाने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए। किसी के सामने मैं नतमस्तक नहीं कर सकता हूं कि मेरा काम हो जाए, मुझे रोटी मिल जाए तो मैं किसी के सामने भी नतमस्तक करूंगा क्या? पिता एक होता है ब्रदर, पिता दस नहीं होते। Hallelujah, praise the Lord. मुझे यीशु चाहिए, मुझे यीशु से भोजन चाहिए, मुझे अपनी भूख मिटानी है यीशु के नाम से। Praise the Lord. ये जो भाई थे तीन दिन से भूखे थे, इन्होंने मांगा नहीं खाना, इन्होंने नहीं कहा यीशु मसीह मैं तीन दिन से भूखा हूं, आपके घर में बैठा हूं, आपके सामने बैठा हूं। हालेलुया। तीन, तीन दिन से दिन रात क्या सुन रहे थे ये? क्या सुन रहे थे? वचन। इसलिए Bible क्या कहती है कि इंसान रोटी से नहीं लेकिन वचन से जिंदा रहेगा जो परमेश्वर के मुख से निकलता है।
जो परमेश्वर के मुख से निकलता है। हम समझते हैं कि इस Bible में जो लिखा हुआ है वही वचन है। हेलो, वचन क्या कहता है कि इंसान सिर्फ रोटी से ही नहीं, उस वचन से जीवित रहेगा जो परमेश्वर के मुख से निकलता है, यानी कि प्रेजेंट टेंस है। कौन सा टेंस है? हिंदी में क्या कहते हैं? वर्तमान है, वर्तमान में होता है, होगा भविष्य में, और हो चुका है पास्ट में। उसमें यह नहीं लिखा कि इंसान रोटी से नहीं लेकिन परमेश्वर के उस वचन से जीवित रहेगा जो निकल चुका है, जो निकलता है। कभी सुनने की कोशिश की है परमेश्वर की आवाज को? आप कैसे अपने पेट को भरेंगे? क्योंकि भूख मिटाने का सामर्थ उसके पास है। भूख मिटाने का सामर्थ किसके पास है? यीशु के पास है। कभी ठहर कर उसकी आवाज सुनने की कोशिश की है? तभी आपकी भूख मिटेगी। वचन तो यही कहता है, वो वचन जो परमेश्वर के मुख से निकलता है वो हमारी भूख को मिटाएगा। हेलो, ध्यान दीजिए इस प्रकाशन पर। हालेलुया। इसका मतलब हमें ठहरना है, इंतजार करना है, ताकि हम प्रभु के मुख से निकले हुए वचन को सुन सकें। हालेलुया। आप दूसरों की आवाज सुनने की कोशिश करते हैं? आप इंतजार करते हैं कि आज वहां पर इंटरव्यू दिया था, वहां से फोन आया कि नहीं आया? बैठ जा, बैठ जा बेटे, बैठ जा, वो बच्ची कर लेंगी। तो आप प्रभु में ध्यान दो। Hallelujah, praise the Lord. इंतजार करते हैं कि नहीं करते हैं? आज यहां से फोन आएगा तो मुझे पंद्रह हजार का प्रॉफिट हो जाएगा, आज यहां से फोन आएगा तो ये, आज इस भाई से बात होगी तो आज इस बहन से बात होगी, आज इस पत्नी से बात होगी। किसी ना किसी की आवाज सुनने के लिए आप रोज तड़पते हैं, रोज आप कान लगाते हैं, फोन करते हैं, किसका फोन आया? अरे यार, जिसका इंतजार कर रहा था उसका नहीं आया। हाँ के ना? Praise the Lord. आप एक ऐसे की आवाज सुनना चाहते हैं जो आपको प्रॉफिट दे, जो आपको लाभ दे, जो आपको पैसा दे। हालेलुया। उसकी आवाज सुनने के लिए मन लगाइए, उसकी आवाज सुनने के लिए जीवन लगाइए। जब वो बोलेगा तो आपको अनंत काल का जीवन मिलेगा।
अगर आपने उसकी आवाज सुन ली मेरे भाई मेरी बहन, तो अनंत काल का जीवन निश्चित है। Praise the Lord. और जिस दिन वो आपको अनंत काल के जीवन का आशीष मिल गया, जिस दिन आपको वो एहसास हो गया, उस दिन आप किसी और की आवाज सुनने के लिए अपने कान नहीं लगाएंगे। Praise the Lord. प्रकाशित वाक्य में तकरीबन सात बार कहा है, जिसके कान हो वो सुन लें, जिसके कान हो सुन लें। कान परमेश्वर की आवाज सुनने के लिए हैं। रोमियो चार का सत्रह क्या कहता है? वचन विश्वास सुनने से और सुनना परमेश्वर के वचन से होता है। सुनना क्या है? परमेश्वर का वचन। हम ले क्या रहे हैं? आप दिन भर में लेते क्या हैं? आप दिन भर में सुनते क्या हैं? कोई ऐसी बात है जो आप प्रिजर्व कर सकें? अपने ऑफिस में भी क्या सुन लिया आपने? आप दिन भर वो सुनते हैं जिसका अस्तित्व नहीं है, जो स्थिर नहीं है। Praise the Lord. जीवन आपको कौन देगा? स्थिरता। जीवन आपको कौन देगा? सामर्थ्य आपको कौन देगा? वो चीज जो कभी टूटने वाली नहीं है, जो कभी खत्म होने वाली नहीं है। Praise the Lord. हम आज उस संसार में रह रहे हैं जो जो चीजें टूट जाती हैं। हम जो भी काम कर रहे हैं उसका असर सिर्फ कुछ पल का है। हमारी नौकरी का सुख कुछ पलों का है, हमारे धंधे का सुख कुछ दिनों का है। हालेलुया। हम उस पर डिपेंड हैं। Bible कहती है हमें उस पर निर्भर होना है जो अनंत काल के लिए है। हमें उस पर निर्भर होना है जो स्थिर है। Praise the Lord. Hallelujah. आप जानते हैं आपकी आत्मा में शक्ति है, परमेश्वर ने आपको शक्ति दी है। आपको पता है कि आपके पास अधिकार की शक्ति है। मैंने पिछले वीक आपको बताया था। Hallelujah, praise the Lord. आज आपका बच्चा रो रहा है, आपके मन में बेचैनी आ रही है कि मैं अपने बच्चे को देखने जाऊं। होता है, सही है, आप पिता हैं, आपको आएगी। लेकिन बच्चे का रोना चुप कराना जरूरी है या वचन सुनना जरूरी है? क्या जरूरी है? वचन सुनना जरूरी है। तो क्या करेंगे आप? आप ऐसे विश्वासी प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर मैं वचन सुनना चाहता हूं, इस बच्चे का रोना रुक जाए। हालेलुया। स्वर्गदूत काम करेंगे, उसका बच्चा रुक जाएगा। स्वर्गदूत संभालेंगे आपके बच्चे को। आप नहीं जानते कि परमेश्वर कितना जरूरी है परमेश्वर का वचन सुनना और उसको अंदर लेना।
आपके बच्चे से, आपकी नौकरी से, आपके हर रिश्ते से ऊपर है परमेश्वर का वचन। इसको अहमियत दीजिए। इसीलिए लोग ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे आते हैं। मैं भलाई से बात करता हूं। कल को मैं एक टाइम फिक्स करूंगा कि उस, उस समय ताला बंद हो जाएगा। जो, जो जितने हैं अंदर उतने रहेंगे, जितने नहीं हैं अगले संडे आइएगा। आप जानते हैं कि आपकी वजह से जब आप लेट आते हैं तो लोग डिस्टर्ब होते हैं। आप समझते हैं? नहीं। अगर आपको परमेश्वर से प्रेम है, समय से आइए। क्या आप अपनी नौकरी में दो घंटे लेट जा सकते हैं? जाके देखिए आप, पैसा काट देगा। आप आधा घंटा पहले जाएंगे। चर्च में क्यों? एक चीज मैं आपको बता दूं, जैसा बोगे वैसा ही काटोगे। जिस नीयत से प्रभु के पास आओगे उसी नीयत का आशीष पाओगे। याद रखो, मुझे चर्च आना है, समय से प्रार्थना में रहना है, अंदर से मुझे तड़पना है, मुझसे मांगना है कि प्रभु आज मुझसे बात कर, आज मैं तेरी आवाज सुनना चाहता हूं, मैं भूखा हूं, मुझे रोटी दे। क्यों नहीं ये भूख है आपके अंदर? वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर जिसने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेज दिया, क्यों आपके अंदर वो भूख नहीं है? क्यों आपके अंदर वो तड़प नहीं है कि आज मैं यीशु से मिलकर जाऊंगा, आज मैं अपनी भूख मिटाकर जाऊंगा, आज मैं परमेश्वर की आवाज सुनकर जाऊंगा? क्यों नहीं है? क्योंकि आप उसकी कीमत को नहीं जानते जो वो दे रहा है। अनंत काल के जीवन को आप नहीं जानते, उद्धार को आप नहीं जानते। आपने चर्च को समझ लिया है कि जहां पे रोटी मिल जाए, नौकरी चल जाए, कभी हम हो जाए बीमार हो जाए तो चंगे हो जाए, ये चर्च है। नहीं, ये चर्च नहीं है। चर्च का मतलब है परमेश्वर को जानना। यीशु की देह है चर्च। चर्च क्यों बनाया है? ताकि आप उसके मन को जान सकें, उसके करीब हो सकें, उससे रिश्ता बना सकें। जिस दिन आपका रिश्ता उसके संग मजबूत हो जाएगा ना, आपको कुछ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कुछ नहीं जरूरत पड़ेगी। आप सोचेंगे काम होगा। मैं आप नहीं जानते हैं परमेश्वर को।
यूहन्ना बपतिस्मा वाले को जब हेरोदेस ने मार दिया था और जब यीशु मसीह ने सुना तो गलील की तरफ चल गए और उदास थे। उन्होंने देखा कि भीड़ उनके आसपास खड़ी हुई है। भीड़ को उन्होंने 5000 लोग थे, उनको 5 रोटियां और 2 मछलियां थी। और यीशु मसीह ने फिलिप से कहा, फिलिप इनको रोटी खिला। Praise the Lord. आपको पता है ना कि यीशु मसीह ने 5000 लोगों को रोटी खिलाई थी? 5 रोटी और 2 मछलियों से यीशु मसीह ने 5000 लोगों को रोटी खिलाई थी। याद है कि नहीं याद है? पता है ना आपको? आज मैं अगर आपको बोलूं कि 50 लोग आपके घर में आ रहे हैं रात को खाना खाने के लिए, हाँ पास्टर एक हफ्ते पहले बताना था आपको, करेंगे नहीं करेंगे आप? क्यों नहीं जानते आप यीशु को? आमीन। आप खिलाने वाले हैं, क्यों नहीं आपके मन में आता है कोई बात नहीं, मेरा प्रभु मेरे साथ है। आमीन। मेरा यीशु जो 2000 साल पहले कर, कर सकता है वो आज भी कर सकता है। मैं कौन हूं खिलाने के लिए? धन्यवाद पिता कि मेरे घर में 50 लोग आ रहे हैं। धन्यवाद पिता कि तूने उस योग्य समझा कि लोग मेरे घर में आ रहे हैं और मैं उनको भोजन खिलाऊं। धन्यवाद। आपका धन्यवाद ही काफी है। क्या दिया था यीशु मसीह ने? धन्यवाद। 5 रोटियां और 2 मछलियां थी, क्या किया? धन्यवाद परमेश्वर कि तूने 5 रोटियां और 2 मछलियां दी, मैं इन 5000 लोगों को खाना खिला सकता हूं, धन्यवाद। और 5000 लोगों ने खिलाई। Bible कहती है 12,000 लोग थे, 5000 तो आदमी थे, 5000 औरतें और 2000 बच्चे। क्यों हम ऐसी जिंदगी नहीं जीते हैं? क्यों हम छोटी छोटी बातों की चिंता करते हैं? क्यों करते हैं? क्योंकि आपका संबंध परमेश्वर से मजबूत नहीं है। आप खुद जानते हैं कि नहीं यार, इतना नहीं है। अगर मेरा संबंध अनिल अंबानी या मुकेश अंबानी से मजबूत है, मजबूत है और मेरा मिक्सर खराब हो जाएगा तो क्या मैं आपसे बोलूंगा? नहीं। चर्च में बोलने की क्या जरूरत है? मुकेश अंबानी मुझे जानता है, मुकेश मिक्सर खराब है, ओके, है ना? बोलूंगा क्या? अगर आपका परमेश्वर से संबंध है, अपना संबंध परमेश्वर से बनाइए, उसके लिए काम करिए। वो जो चाहता है वो करिए, वो जो चाहता है वो करिए। दुनिया जो आप चाहेगी वो करेगी।
आप क्या समझते हैं? पांच हजार और चार, चार हजार लोगों को रो-, रोटी खिलाई और यीशु मसीह गए, नाव पर जा रहे थे और अपने चेलों से कहा कि फ-, फारसियों और सदूकियों के, अ, की खमीर से अपने आप को सावधान रहो। चेलों ने समझा कि हमने रोटी नहीं ली है इसलिए बोल रहा है। यीशु मसीह ने क्या कहा, तुम अभी भी रोटी की चिंता कर रहे हो? अरे जब मैंने पांच हजार लोगों को खाना खिलाया तो बारह टोकरे बचे थे। आमीन। जब चार को खिलाया तो सात टोकरे बचे थे। तुम अब भी रोटी की चिंता कर रहे हो। Praise the Lord. हमें वो जीवन जीना है जो यीशु ने हमको दिया है। हमें आत्मा में चलना है। Praise the Lord. यहां पर यीशु मसीह को तरस आया। अगला सत्रह, अ, अपना पंद्रह का ब-, तैतीसवां।
चेलों ने उससे कहा, हमें इस जंगल में कहाँ से इतनी रोटी मिलेगी कि हम इतनी बड़ी भीड़ को तृप्त करें?
हाँ, आप सोचिए, हेलो, क्या चेले सामने नहीं थे? जब चार हजार लोग बैठे हुए थे तीन दिन से, क्या चेले नहीं देख रहे थे? चेले भी देख रहे थे ना उनको, चार हजार लोगों को। चेलों को ही पता था कि वो भूखे हैं, चेलों को नहीं पता था कि वो रोटियां नहीं लाए। तो जो तरस यीशु को आया वो चेलों को क्यों नहीं आया? क्यों नहीं आया? क्योंकि उनका संबंध वो जानते नहीं थे। यीशु जानता था कि मैं पिता से मांगूंगा पिता देगा। हेलो, ध्यान से समझिए, यीशु को पता था कि मैं पिता से मांगूंगा और वो देगा। चेले संदेह में था कि मैं पिता से मांगूंगा तो पिता कैसे देगा। आपका भी यही है, आपको पिता का भी पता है एड्रेस, आपको पिता का भी एड्रेस पता है, आपको यीशु का भी एड्रेस पता है, लेकिन आपकी प्रार्थना में यह है कि वो कैसे देगा। मेरे भाई, वो सर्वशक्तिमान है, उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है, कुछ भी असंभव नहीं है। आप बस उसके साथ ईमानदार हो जाइए, ईमानदार। आपको पता है मरियम, मरियम मगदलीनी या मरियम देखिए जो कि लाजर की बहन थी, मरियम मगदलीनी नहीं, मरियम, मार्था और मरियम। और यूहन्ना बारह में अगर आप देखेंगे, यूहन्ना बारह निकालिए, उसमें देखेंगे कि मरियम ने आकर यीशु मसीह के ऊपर इत्र की बोतल उसके सिर पर तोड़ दी।
Praise the Lord. क्या किया? सिर की बोतल उसके ऊपर तोड़ दी और यीशु मसीह नाराज नहीं हुए। कोई आपके घर में आए और आपकी सेवा करना चाहते हैं, आप उसकी सेवा करना चाहते हैं, और आप इत्र लगाने के लिए आप इत्र की बोतल उसके सिर पर फोड़ दीजिए, वो खुश होगा कि नाराज होगा? यार क्या है, आप पागल हो गए हो क्या? ये पूरी बोतल मेरे ऊपर उड़ेल दी। कहेंगे कि नहीं कहेंगे आप कि इत्र की बोतल यार 300 दिनार की बोतल है, आपने मेरे सिर पर फोड़ दी। लेकिन यीशु मसीह नाराज नहीं हुए। उन्होंने कहा इस स्त्री का नाम जब भी सुसमाचार दिया जाएगा तो सबको याद होगा। क्यों? क्यों? क्योंकि यीशु मसीह उसके प्रेम में ईमानदारी देख रहे थे। ईमानदारी कि कितनी ईमानदार औरत है। हमें अपने प्रेम में ईमानदारी चाहिए। जरूरी नहीं कि आप माथा रगड़े नीचे, दिल से याद करिए उसे। वो आपके दिल को देख रहा है, वो चाहता है, वो देखता है कि मेरा बच्चा ईमानदार है कि नहीं है। अगर आपने गलती की है तो ईमानदारी से आप पश्चाताप करते हैं कि नहीं करते हैं? आपको एहसास है कि नहीं कि आपने गलती की है? जिस दिन आपको एहसास हो गया ना, इतना ही काफी है, इतना ही काफी है ब्रदर। दूध से नहाने की जरूरत नहीं है। एहसास करिए, ईमानदार बनिए। मुझे यीशु के साथ ईमानदार बनना है। मुझे कोई काम ऐसा नहीं ना सुनना है ना बोलना है जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। नहीं, ईमानदारी रखिए अपने अंदर, परमेश्वर आपको ऊंचा उठाएगा, परमेश्वर आपकी भूल चूक को माफ करेगा। ईमानदार रहिए। लेकिन आप अपने आप से बेईमानी करते हैं, आप पाप करते हैं और शो करते हैं कि मैंने पाप नहीं किया। आप धोखा देते हैं और शो करते हैं कि मैं पवित्र हूं। आप झूठ बोलते हैं, व्यभिचार करते हैं और दूसरों को दिखाते हैं कि नहीं मैं तो बिल्कुल मसीह हूं, चर्च जाता हूं, मैं तो कुछ गलत करता ही नहीं हूं। वो सबसे बड़ा पाप है। पाप को ना मानना सबसे बड़ा पाप है। अगर आपसे गलती हुई है, एक्सेप्ट करिए।
परमेश्वर इस योग्य है कि वो आपको माफ कर दे, लेकिन ये ना हो कि आज आपने धोखा दिया, कल माफी मांगी, फिर परसों फिर धोखा दिया। ये नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि बार बार आप पाप कर रहे हैं और माफी मांग रहे हैं, बार बार पाप कर रहे हैं, माफी मांग रहे हैं। Yes, Lord. Hallelujah. परमेश्वर ने अपनी आत्मा आपको दी है ताकि आप उसकी आत्मा के द्वारा रहें। देखिए, मैं आपको बता दूं, डॉक्टर बिली ग्राहम जो कि बहुत बड़े एवेंजलिस्ट हुए हैं, उन्होंने एक बार कहा था कि अगर आपका पैसा चला जाए तो कुछ भी नहीं हुआ। ध्यान से समझिए, अगर आपका लाखों करोड़ों रुपया खत्म हो जाए, इमीडिएट खो जाए, तो कुछ भी नहीं हुआ। अगर आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाए तो कुछ हुआ, लेकिन अगर आपका चरित्र चला जाए तो सब कुछ चला गया। आपका चरित्र बहुत जरूरी है, आपका करेक्टर बहुत जरूरी है, आपकी ईमानदारी बहुत जरूरी है। अगर आप ईमानदार अपने आप से नहीं है तो परमेश्वर से क्या होंगे? यस, अगर आप अपने ईमानदार अपने भाई के सामने नहीं है, पहला यूहन्ना एक का बीस निकालिए। अगर आप ईमानदार अपने भाई से नहीं है, अपनी पत्नी से नहीं है, अपने भाई से नहीं है, अपने नौकर से नहीं है। फर्स्ट जॉन फोर का ट्वेंटी, फोर का ट्वेंटी, यदि कोई कहे कि मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूं और अपने भाई से बैर रखे तो वह झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिससे उसने, उसने देखा है प्रेम नहीं रखता, तो वो परमेश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता।
प्रेम रखता है।
जिस भाई को आपने देखा है अगर आप उससे प्यार नहीं करते, जिस भाई को आपने देखा है अगर आप उसको धोखा देते हैं, तो आप परमेश्वर को भी धोखा दे सकते हैं। आपकी ईमानदारी बहुत जरूरी है। Praise the Lord. आप दिन में दस बार आईने के सामने जाते हैं, अपने आप को देखते हैं, क्या देखते हैं पता है आपने कभी क्या देखते हैं? और Bible बताती है कि जब भी आप आईने के सामने जाते हैं और उससे निकलते हैं, आप भूल जाते हैं आपने क्या देखा था, लेकिन फिर भी जाते हैं आप।
एक झूठा एहसास कि मैं अच्छा लग रहा हूं। किसकी नजर में? अपनी नजरों में। सामने वाला कैसे देखना चाहता है आपको पता है? सामने वाला आप में अपना दोस्त ढूंढता है, सामने वाला आप में अपना पिता ढूंढता है, अपना भाई ढूंढता है, सामने वाला आप में अपनी बहन ढूंढता है, अपना पति ढूंढता है। क्या आप अच्छे पति हैं? क्या आप अच्छी पत्नी हैं? क्या आप अच्छी बहन हैं? क्या आप अच्छी मां हैं? Praise the Lord. आप आईने में देख रहे हैं कि मैं अच्छा लग रहा हूं, किसके लिए? मेरे लिए। लेकिन दुनिया आपको किस नजर से देख रही है? जो रिश्ता आपके आप लेके चल रहे हैं, क्या आप वो रिश्ता ईमानदारी के संग बिता रहे हैं? क्या वो रिश्ता आप ईमानदारी के संग बिता रहे हैं? क्या आप कलीसिया में ईमानदारी के संग बैठे हैं? क्या आप ईमानदारी से कलीसिया आते हैं? कलीसिया आने से पहले आपको प्रार्थना करनी चाहिए। पंद्रह मिनट पहले प्रार्थना करिए, कलीसिया आने से पहले अपने आप को तैयार करिए। किससे मिलने आ रहे हैं? परमेश्वर से मिलने आ रहे हैं, वो सर्वशक्तिमान पिता। कलीसिया क्या है? Body of Christ. जब आप कलीसिया में आते हैं तो आप उसके अंग कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अंग। यूहन्ना पंद्रह का चार क्या कहता है? यूहन्ना पंद्रह का चार,
तुम मुझमें बने रहो और मैं तुम में।
हाँ,
जैसे डाली यदि दाखलता में बनी न रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती, वैसे ही तुम भी यदि मुझमें बने न रहो तो नहीं फल सकते।
आमीन। आप अगर यीशु में नहीं बने रहेंगे आप नहीं फल सकते। अगर आप यीशु में नहीं बने रहेंगे, ना पैसों में, ना रिश्तों में, ना शांति में, नहीं फल सकते। शैतान आपके जीवन में काम करता रहेगा। आपको बने रहना है मेरे प्रभु के संग, मेरे यीशु के संग, उसकी देह के संग, और उसकी देह उसका कलीसिया है। बने रहिए। अगर तुम नहीं बने रहोगे तो तुम नहीं फलोगे। याद रख लीजिए। आप हो सकता है कितने सालों से कलीसिया आ रहे हो, अगर आपको लगता है कि मैं पनप नहीं रहा हूं तो आपकी गलती है। आप कलीसिया से जुड़ जाइए, यीशु की देह से जुड़ जाइए ईमानदारी के साथ। यानी कि संडे संडे सिर्फ आना ही जुड़ना नहीं है, ईमानदारी के संग जुड़िए। आप देखिए, आप फलवंत होते जाएंगे, फलवंत होते जाएंगे आप। आप सोच नहीं सकते। ईमानदार रहिए।
जब 2012 में मैं नाला सोपारा में आया था, हमने गुरु मौली में शुरू किया था। भाई बैठे हुए हैं, वहाँ आते थे गुरु माली में, जो सैटरडे जो संडे वहाँ पर शादी होती थी, और जब भी शादी होती थी तो हमें हटा दिया जाता था, हमें सैटरडे करना पड़ता था या कोई और दिन करना पड़ता था, इससे हमें प्रॉब्लम होती थी। किराए पर थे हम लोग, महीने का देते थे, सारा ताम जाम ये सब कुछ मैं घर से लेकर आता था, जनरेटर ये वो सब कुछ। और तब हमने मांगा, क्योंकि मैं ईमानदार हूं, मैंने परमेश्वर से कहा मुझे अपना घर चाहिए, मैं तेरी सेवा करना चाहता हूं, मुझे अपना घर चाहिए। 40 दिन मैंने प्रार्थना की, हम सब ने प्रार्थना की, पूरे चर्च ने, और 2015 में परमेश्वर ने हमें अपना घर दे दिया है। आप सोचिए, वो कुछ भी दे सकता है। आप ईमानदार रहिए, आप उसके संग ईमानदार रहिए, जो कहता है उसके अनुसार। आजकल Youtube में कई गलत टीचिंग्स हो रही हैं, ध्यान दीजिए, गलत टीचिंग्स को मत सुनिए। गलत इंजेक्शन लगाएंगे तो बीमारी ठीक नहीं होगी, दो बीमारियां और उठाएंगी। याद रखिए, गलत टीचिंग नहीं, गलत भोजन नहीं, कुछ भी नहीं खाना है हमको। हमको भूख लगी तो कुछ भी खाएं नहीं, सब्र करना है, धीरजवंत होना है, और उसके बाद अच्छा खाना खाना है। Praise the Lord. मैं आपको सच कह रहा हूं, अपनी ईमानदारी को बना के रखिए, चाहे कितना भी मुश्किल समय आ जाए, आएगा, गलत बात नहीं। क्या हमारे संग मुश्किल समय नहीं आया क्या? अभी हमारे ये पूरा फ्लोर चला गया था, 2 लाख रुपए का हमारा खर्चा आ गया, कैमरे का खर्चा आ गया, अपना मिक्सर खराब हो गया, 4-5 लाख रुपया मेरा 4-5 महीने में खर्च हुआ है। कोई बात नहीं, क्या हमने झूठ बोला? आज भी ऑल ओवर वर्ल्ड से मुझे फोन आते हैं प्रार्थना के लिए। ना मैंने तब ना आज किसी से पैसा मांगा। मैं प्रार्थना का पैसा नहीं मांगता हूं। लोग कहते हैं प्रार्थना करने के लोग पैसा मांगते हैं, नहीं। पंजाब में पास्टर्स हैं जो हाथ रखने का 25,000 रुपए लेते हैं। हाँ, ऐसे हैं पास्टर।
लेकिन आपके सामने ये साल, ये दिन गुजरे हैं, क्या हमने मांगा? नहीं। कोविड के समय जब कहीं से कुछ भी नहीं था, परमेश्वर ने मेरे मन में डाला, हमने अपने घरों में जाकर राशन पहुंचाया। हमने लिया नहीं उनसे, हमें पता कि हमारे भाई बहन घर में बैठे हुए हैं। हमने कहा नहीं, जो हमें दान दशांश देते हैं, आज कोविड का समय है, इनके पास नहीं है। और आपको पता है परमेश्वर कितना प्यारा है, मैं अपने घर से नहीं निकला। यहाँ के मेन इंस्पेक्टर थे, उन्होंने राशन लिया, उन्होंने किया, अनीसा के घर में संतोष भाई गए वहीं पर आसपास, और वहीं पर डिस्ट्रीब्यूट हुआ। मैं घर से भी नहीं निकला और मैंने पैसे भी बाद में दिए। जब आपकी ईमानदारी आपके साथ हो, जब परमेश्वर के वचन के अनुसार आप चलेंगे ना, आपको कोई रोक नहीं सकता है, कोई रोक नहीं सकता है। आपके धंधे में अगर आपका धंधा अच्छा नहीं चल रहा, आपकी गलती है, आप सही तरीके से नहीं चल रहे हैं। क्यों नहीं चलेगा अच्छा धंधा मेरा? क्यों नहीं चलेगा? आप अगर अपनी सर्विस में अच्छा काम नहीं कर पा रहे, परमेश्वर से बुद्धि मांगिए, क्यों नहीं होगा? आपके घर में बंधन है आपकी वजह से। यीशु मसीह ने बंधनों को तोड़ दिया है। प्रार्थना करिए। Praise the Lord. आप दूसरे रास्ते पर जा रहे हैं तो परमेश्वर की गलती नहीं है। अपना रास्ता देखिए कि क्या मेरा रास्ता सही है। Praise the Lord. परमेश्वर ने इतनी बुद्धि दी है। हालेलुया। इसलिए जब आप कलीसिया आते हैं, अपने आप को जांचिए। अच्छे अच्छे कपड़े पहनने से जरूरी है अपने मन को जांचिए। हम अच्छे कपड़े पहनते हैं, नहाते धोते हैं, खूब साबुन लगाते हैं, खुशबू लगाते हैं कि आज कलीसिया जाएंगे। उससे जरूरी है अपने मन को जांचिए कि मैं आज प्रभु से मिलने जा रहा हूं, आज मैं पिता से मिलने जा रहा हूं, आज मैं यीशु से मिलने जा रहा हूं, आज मुझे उसकी आवाज सुननी है। मैं प्रार्थना करता हूं जब पास्टर बोलें तो उसमें मेरे लिए कुछ हो। आमीन। मेरे लिए कुछ हो। हर पल परमेश्वर का होने के लिए अपने मन में बोझ पैदा करिए।
हर पल परमेश्वर को प्रसन्न करने के लिए अपने अंदर बोझ पैदा करिए। जिस तरह आप सुबह से शाम तक दुनिया को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं, आज मम्मी को कोशिश कर दूं, आज पा, पापा को खुश करूं, पापा को ये चाहिए, गर्लफ्रेंड को खुश करूं, गर्लफ्रेंड को ये चाहिए, बॉयफ्रेंड को खुश करूं, बॉयफ्रेंड को ये चाहिए, बॉस को खुश करूं, परमेश्वर को खुश करो। परमेश्वर को खुश कैसे करूं मैं आज? मेरे पास आज का दिन है। हेलो, प्रेज़ द लॉर्ड। कल क्या होगा हमें पता है? प्रेज़ द लॉर्ड। कल जो हो चुका बदल सकते हैं, बदल सकते हैं क्या? Praise the Lord. और कल जो आने वाला है आपको नहीं पता। तो मेरे पास क्या है? आज का दिन है। हालेलुया। अपने अंदर से कल को निकालो और आज को ले लो। आज जो मिला है अच्छा काम करना है, आज मुझे मेहनत करनी है। Bible कहती है कल की चिंता मत कर, कल की चिंता अपने आप करेगा। मत्ती छह का चौंतीस। कल की चिंता मत कर, कल आपकी चिंता अपने आप करेगा। लिखा हुआ है, वचन पढ़ा है?
यस।
पढ़िए बेटा, जल्दी से पढ़िए वचन।
अतः कल की चिंता न करो, क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा।
हाँ, बस कल की चिंता अपने आप कर लेगा। कब करेगा? मैंने पहले ही बताया था, इस वचन को लोग गलत तरीके से लेते हैं। अरे यार, कल की चिंता प्रभु करेगा ना, प्रभु है ना, उसने बोला कल की चिंता मैं करूंगा। वो कल की चिंता किसकी करेगा? जो अपना आज अच्छी तरीके से जिएगा। अगर आज आप ईमानदारी से जिएंगे, आपका कल सुरक्षित है। मैं आपको लिख के देता हूं, अगर आप आज ईमानदारी से जिएंगे, अगर आज आपने सपने देखते हुए बिता दिए, तो आपकी गारंटी नहीं कल क्या होगा। यस, परमेश्वर के वचन को समझिए, उस यीशु के नाम की ताकत को जानिए, उसमें सामर्थ है। आदि से पहले वचन था, वचन परमेश्वर था और वचन ही परमेश्वर था। हालेलुया। वचन कौन है? यीशु मसीह। वचन देहधारी हुआ। पढ़िए यूहन्ना एक का एक पढ़िए, उसके बाद चौदह पढ़िए। यूहन्ना एक का एक जल्दी पढ़िए।
जॉन वन वन, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। चौदहवां, फोर्टीन,
और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया।
वचन देहधारी हुआ। हालेलुया। आदि में पर, वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था। Praise the Lord. और वचन देहधारी हुआ। कौन हुआ? वचन, यानी कि यीशु मसीह देह लेकर आया। Praise the Lord. वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया उसने, रहा। अनुग्रह और सच्चाई। Praise the Lord. अनुग्रह क्या है? आप आज जाएं, समोसा बेचने के लिए आपने मेहनत की, समोसा बिक गया, धन्यवाद। Praise the Lord. पांच सौ रुपया आपको मिल गया। लेकिन आपने समोसे भी नहीं बेचे और कहीं से परमेश्वर ने आपको पांच सौ रुपए की ब्लेसिंग दे दी। यह है अनुग्रह। Praise the Lord. आपने कोई मेहनत नहीं की, लेकिन परमेश्वर ने आपको पूरी तरीके से शुद्ध कर दिया, अपने योग्य बना दिया, अपना पुत्र बना दिया, अपनी धार्मिकता आपको दे दी, अपना उत्तराधिकार ठहराया। यह है उसका अनुग्रह। Praise the Lord. तो यीशु मसीह देहधारी हुआ और वो देहधारी यीशु मसीह आज यहां पर है। हालेलुया। विश्वास करिए, प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। परमेश्वर से प्यार करिए, लेकिन अपने आप को भी जानिए कि आप यीशु में कौन हैं, मैं यीशु मसीह में कौन हूं। बोलिए, मैं यीशु में कौन हूं, ये जानना है। आमीन। ये सवाल है इस पूरे हफ्ते, ये जानिए, परमेश्वर के करीब अपने आप को लेकर जाइए। मेरा अस्तित्व बिना यीशु के कुछ भी नहीं है। ये जान लीजिए, आप कुछ भी नहीं है। चाहे आपका कितना बड़ा बिजनेस हो, चाहे कितनी बड़ा धंधा हो आपका, कितना ही बैंक बैलेंस आपके पास कुछ ना हो, लेकिन अपने मन में कभी मत लाइए, आप यीशु के बिना, हम यीशु के बिना कुछ भी नहीं है। जब समय आएगा ना, खराब समय, तो ना पैसा आपका साथ देगा, ना रिश्तेदार साथ देंगे, सिर्फ वही है जो साथ देगा।
Praise the Lord, hallelujah. तो अपने आप को जांचिए और अपने आप को यीशु में खोजिए, अपने अंदर यीशु को खोजिए, उसके प्रेम को खोजिए। याद करिए कि उसने क्या-क्या किया है आपके लिए। आमीन। आज का वचन आपने ग्रहण किया, प्रभु आपको आशीष दे। God bless you. मैं Youtube के लोगों के लिए प्रार्थना करता हूं, परम हिंद और इमामंदो शिकला यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं। जो देख रहे हैं, परमेश्वर आपको आशीष दे, सुख दे, आनंद दे। अपने आप में यीशु को देखिए और उसके, उसके सामर्थ्य को, उसकी, उसकी सिद्धता को, उसकी कीमत को जानिए। हर पल उस परमेश्वर के उद्देश्य को समझिए कि आपके जीवन में क्या है। यीशु मसीह के नाम से धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुने को भूल के। आमीन। God bless you. Hallelujah.